चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर्स। इससे पहले आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद जो इतना अच्छा टीचर डे विश किया आप लोग, और आप लोगों को आप लोगों को भी मेरे तरफ से बहुत बहुत हार्दिक बधाई टीचर डे के। और इस टीचर डे के उपलक्ष्य में आप लोग को एक चीज़ कहना चाहते हैं हम, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस थोड़ा सा कुछ बोलना चाह रहे हैं, एक मिनट, कि जो यहाँ आपका स्क्रीन पे है कि आपके द्वारा की गई गलती आपका सबसे महान शिक्षक है। इसका मतलब ये है कि आप क्या गलती करते हैं, कब पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते हैं, आपका रिजल्ट क्यों नहीं होता है, हम लोग क्या गलती कर रहे हैं, इससे अच्छा कोई नहीं बता सकता जितना आपके अंदर अंतरात्मा आपको बता सकती है, ठीक है, जितना अच्छा आप जानते हैं आप क्या कर रहे हैं, आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो आप अपने आप को सुने, आपको इससे अच्छा टीचर आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। आप अपने आप को टीचर माने, अपने अपने इनर वॉइस को सुने, ठीक है। आप जो गलती करते हैं आपको पता है, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं, ठीक है। और हाँ, ये जो क्वेश्चन है ना, ये कल का क्वेश्चन है, दस नंबर क्वेश्चन। किसी ने <clears throat> कमेंट किया था कि सर आप जो ये आंसर पूरा दिए हैं आप क्वेश्चंस में, ठीक है, ये दस नंबर में प्लीज़ डिस्कस। चलिए प्लीज़ डिस्कस बोला वहाँ तक ठीक है, आंसर पुराने वाली बात है तो आपको बताते हैं यहाँ कि हमने आंसर नहीं पुराया है, ठीक है। आपने ये कमेंट किया, चलिए पढ़ा मैंने, आपको पहले ही बोला है कि कोई भी दिक्कत हो आप बता सकते हैं, आपको क्वेश्चन हम फिर से डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम क्वेश्चंस, हम आंसर्स कोई भी क्वेश्चंस का नहीं पुराते हैं। अगर आंसर ही पुराना रहता तो इतना लॉन्ग डिस्कस क्यों करते हम, एक लाइन दो लाइन में करके निकल जाते। और ये सारा बीस दस मिनट दस क्वेश्चंस रहता है जिसको तीस मिनट चालीस मिनट जाता है, मैक्सिमम पंद्रह मिनट दस मिनट में ख़त्म हो सकता है ये दस क्वेश्चंस, लेकिन आपके पल्ले नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए जिसने बोला है ये आपने आंसर पुराया है उसके लिए ये डिस्कस कर रहे हैं, बाकी की जिसको नहीं समझ में आया था कल वो एक बार फिर देख लें, ठीक है। आपको यहाँ पे कल आपका जो यहाँ वॉल्यूम निकाले थे टोटल आयतन, आप लोग को पता ही होगा, यहाँ जो मीटर में दिया हुआ है उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट किए थे, ठीक है। जैसे चार मीटर दिया हुआ है यहाँ पे आपका, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो चार सौ होगा। ये डेढ़ मीटर दिया हुआ है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डेढ़ सौ होगा, और ये अस्सी दिया हुआ है। तो हम अगर वॉल्यूम निकालेंगे टोटल वॉल्यूम, तो ये गुना हो जाएगा आपका लंबाई चौड़ाई और गहराई। तो आपका गुना होकर कल ही बताए थे आपको, कल का लेक्चर देख लीजिएगा, अभी जल्दी कर रहे हैं इसको, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। ये देखिए तीन चार पाँच, ये पाँच जीरो पर सेंटीमीटर क्यूब आया था, यहाँ तक सबको समझ में आ गया था, बहुत टोटल वॉल्यूम निकाले थे। टंकी में बचा पानी हम निकाल हम निकालना चाह रहे हैं, ठीक है। तो टंकी में बचा पानी कैसे निकालेंगे, छः मिनट के बाद टंकी में बचा पानी आप हमको निकालना है छः मिनट के बाद, ठीक है। तो देखिए कि एक एक सौ बीस सेंटीमीटर प्रति सेकंड है पानी जो निकल रहा है ना, दर निकलने का दर वो एक एक सेकंड में एक सौ बीस सेंटीमीटर निकल रहा है, और हमको छः मिनट में निकालना है कितना पानी निकल गया। तो हमको सेकंड में निकल रहा है पानी, तो छः मिनट को भी हम सेकंड में बदलेंगे, तो छः मिनट में कितना सेकंड होता है, तीन सौ साठ सेकंड, छः को साठ से गुना करेंगे तो पानी जो निकल गया, वाटर फ्लो डब्ल्यू एफ लिख दे रहे हैं हम जल्दी में तो क्योंकि पूरा नहीं लिख सकते। वाटर फ्लो जो बह गया पानी वो एक सौ बीस गुना तीन सौ साठ होगा। चलिए छः गुना साठ होगा, क्योंकि हमको सेकंड में बदलना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये कितना आ गया आपका जो पानी बह गया है, वो आपका पानी बह गया है सैंतालीस हज़ार दो सौ, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब। तो हम बोले थे आपको कि टोटल वॉल्यूम में इस वॉल्यूम को घटा देंगे जो पानी बह गया है, ठीक है, वो निकाले थे। तो आपको घटाने के बाद कितना आया था, देखिए ज़रा, सैंतालीस छप्पन आठ सौ ये आया था, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब में आया था ये भी। तो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं था कल, ठीक है, क्योंकि टोटल वॉल्यूम निकाल लिए थे, जो पानी बह गया, वाटर फ्लो यहाँ लिखे हैं डब्ल्यू एफ एक सौ बीस गुना छः गुना साठ, छः को भी सेकंड में कन्वर्ट किए हैं और घटा दिए कि अड़तालीस पाँच जीरो माइनस चार बत्तीस डबल जीरो, तो आया सैंतालीस छप्पन आठ सौ। आपको यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं था, ठीक है। तो अब पूछा गया है क्वेश्चंस में कि पानी की ऊंचाई क्या होगी, ठीक है, जो छः मिनट के बाद टंकी में पानी की ऊंचाई क्या होगी। छः मिनट के बाद पानी बह गया, कुछ पानी तो बहा ना, उसके बाद ऊंचाई क्या बचा। मान लीजिए कि जिस समय हम टंकी एकदम या टंकी था, ये टंकी मान लीजिए ये एक टंकी है, जगह कम है, ठीक है, तो इसको रफ करेंगे, ये टंकी है, ठीक है, ये टंकी है। जिस समय वॉल्यूम हमारा अड़तालीस पे पाँच जीरो था, ये वाला वॉल्यूम देखते जाइएगा, समझा रहे हैं, उस समय यहाँ तक ऊंचाई यहाँ होगा, यहाँ तक कुछ ऊंचाई होगा, लेकिन जब छः मिनट पानी बह गया, कुछ तो पानी बह गया ना, यहाँ तक लेवल था पानी का उस समय, ठीक है। अब छः मिनट के बाद क्या हुआ कि यहाँ तक पानी आ गया, मान लीजिए ये पानी का लेवल है, तो ऊंचाई अब यहाँ से यहाँ घट गया ना, तो वही पूछ रहा है कि अब ऊंचाई क्या है, ठीक है ना, यही पूछ रहा है आपको कि अब ऊंचाई क्या है, ठीक है। तो जिस समय अड़तालीस पे पाँच जीरो वॉल्यूम है, जिसमें कंप्लीट वॉल्यूम है, उसमें ऊंचाई कितना है, अस्सी, कितना है ऊंचाई, अस्सी सेंटीमीटर गहराई आपको दिया हुआ है। अब बोल रहा है कि जब छः मिनट में पानी बह गया तो अब गहराई कितना बचा, ठीक है, तो इसको रफ कर रहे हैं। अब देखिए, जिस समय अड़तालीस पे पाँच जीरो जो टोटल वॉल्यूम था जिसमें पानी नहीं बहा था, उस समय ऊंचाई था अस्सी, क्या था, अस्सी, ठीक है, अस्सी। अब बोल रहा है कि पानी बहने के बाद अब पानी बच गया है सैंतालीस छप्पन आठ सौ। अब इसका ऊंचाई, अब ऊंचाई क्या होगा इस समय, ये पूछ रहा है आपको, ठीक है। जब आपसे ये पूछ रहा है तो कैसे निकालेंगे आप, देखिए अगर आप हमको बोले कि एक सेंटीमीटर क्यूब में क्या होगा, ये अस्सी होगा, यहाँ नीचे आपका अड़तालीस पे पाँच जीरो आ जाएगा, ठीक है, दो तीन चार पाँच। अब बच कितना गया है पानी, बस छः मिनट बहने के बाद सैंतालीस छप्पन आठ सौ, तो इस समय क्या होगा, अस्सी बटे अड़तालीस पर पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच जीरो है, ठीक है, पाँच जीरो, ठीक है, गुने, यही तो गुना होगा ना, एक एक नियम जिसको बोलते हैं, सैंतालीस छप्पन आठ सौ, यहाँ जगह कम इसे नीचे ऊपर लिख रहे हैं, इसी को ना हम काट कूट के कल आंसर लाए थे आपका सेवेंटी नाइन पॉइंट टू एट। तो कैसे आंसर पूरा दिए सो बताइए। टोटल वॉल्यूम जब अड़तालीस पर पाँच जीरो था उस समय आपका अस्सी सेंटीमीटर था, छः मिनट में पानी, पानी फ्लो होने के बाद आपका आपका बच गया सैंतालीस छप्पन आठ सौ वॉल्यूम, ठीक है, ये बच गया। तो वही पूछ रहा है कि अब ऊंचाई क्या होगा, अड़तालीस पर पाँच जीरो जब था अड़तालीस लाख पर, उसमें अस्सी था आंसर आपका जो भी होगा, अड़तालीस पर पाँच जीरो अस्सी था। अब जो बच गया तो कितना होगा, तो एक में निकालिए अस्सी बटे अड़तालीस पर पाँच जीरो होगा, फिर सैंतालीस पर निकालिए सैंतालीस छप्पन आठ सौ पे ये गुना हो जाएगा। बस यही था। कल आपको ये स्टेप थोड़ा सा हम जल्दी में कर दिए थे क्योंकि लास्ट क्वेश्चन था, एक एक नियम से नहीं किए थे।
हमको लगा था आप समझ गए होंगे। तो एक लड़का का था कि यहाँ वाटर फ्लो का वॉल्यूम नहीं दिया है तो कैसे निकालें आप। यहाँ वाटर फ्लो का वॉल्यूम नहीं दिया है, इसीलिए तो मेरे दोस्त यहाँ टाइम दे दिया है कि छः मिनट में इतना फ्लो हुआ, तब तो हम हमको दो वॉल्यूम चाहिए ऊंचाई निकालने के लिए। तो आपको एक समय वॉल्यूम दिया ना, आप टोटल वॉल्यूम निकाल लिए, जिस समय आपको अस्सी दिया हुआ है, अब आप दूसरा वॉल्यूम आपको क्या बचेगा, छः मिनट में बह गया पानी। अब मान लीजिए कि सौ लीटर था, ठीक है, अब इतना डाटा छोड़ दीजिए, ये डाटा थोड़ा लंबा है इसलिए आप कंफ्यूज हो गए होंगे, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए कि सौ सेंटीमीटर सौ सेंटीमीटर वॉल्यूम था, ठीक है, सौ सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम था, उस समय ऊंचाई कितना था आपका दस, ठीक है। अब यही आपसे पूछ देगा कि बीस में बीस सेंटीमीटर क्यूब पानी बह गया, अस्सी मीटर बचा है, अस्सी सेंटीमीटर क्यूब, तो ऊंचाई क्या होगा, तो आप नहीं निकाल पाइएगा, हैं, दस बटे सौ होगा गुने अस्सी हो जाएगा, ठीक है। यही तो क्वेश्चन है कि सौ में सौ सेंटीमीटर जैसे पानी बह गया तो वो गहराई उस पानी का लेयर जो है वो तो घटते जाएगा ना, तो जो वॉल्यूम घटा उसी पर तो ऊंचाई निकलेगा आपको, समझ रहे बात को। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आया ये क्वेश्चन तो आप कल फिर कमेंट करिएगा, और जो कमेंट किए थे कि आप आंसर पूरा रहे हैं, अगर आपको समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा कि आपको समझ में आ गया, अगर नहीं आया तो फिर कमेंट करिएगा, हम फिर ये क्वेश्चन कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आज का आज का आप पहला क्वेश्चन है सेशन का। पहला क्वेश्चन है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज का शीर्ष कोण उसके प्रत्येक आधार कोण से बारह बारह डिग्री अधिक है, शीर्ष कोण क्या होगा। अब यहाँ बताइए, हम नहीं लिख लिखेंगे, आपको मुंह से बोल देते हैं, सुनिए कि एक समद्विबाहु त्रिभुज है, उसमें दो दो कोण बराबर होता है, दो कोण बराबर होगा तो तीसरा कोण आपका बारह डिग्री बराबर होगा, तो तीन एक्स प्लस बारह हो जाएगा, एक सौ अस्सी में बारह घटा देंगे, जो बचेगा उसको तीन से भागा दे देंगे, आंसर आ जाएगा। आपको समझ में आया? इसीलिए हम यहाँ करते हैं। अब जब लिखेंगे तब आपको समझ में आएगा। देखिए एक समद्विबाहु त्रिभुज है, इसीलिए शॉर्टकट नहीं चलते, कुछ भी आराम से बता के चलते हैं आपको, ऐसा नहीं है कि हम लॉन्ग बनाना चाहते हैं, कुछ नहीं, आप आप सीख तो लीजिए, अपने आप सब स्टेप ग्राफ कर दीजिएगा। एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये समद्विबाहु त्रिभुज उसको बोलते हैं जिसका दोनों कोण बराबर हो, तो ये दो कोण बराबर हो उसको बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज। ये देखिए ये एक्स है, ये एक्स है, ठीक है, और ये आपका क्या होगा, ये एक्स प्लस बारह होगा, ठीक है। जब समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है, दो भुजा बराबर होती है, इसीलिए आधार पर कि ये जो कोण होता है ना ये बराबर होता है एक्स एक्स, ये दो भुजा आपने ये बराबर हो गई। समद्विबाहु त्रिभुज मतलब समबाहु में तीनों भुजा बराबर होता है, इसलिए उसमें तीनों कोण बराबर होता है, ठीक है। तो ये समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होती है, इसलिए इसके आधार पर के दोनों कोण बराबर होता है। वही बोल रहा है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज का शीर्ष कोण उसके प्रत्येक आधार कोण से बारह डिग्री अधिक है, तो ये देखिए बारह डिग्री इससे भी अधिक है, इससे भी अधिक है। तो आपको बताए थे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। तो आप एक सौ अस्सी डिग्री क्या इसको जोड़िएगा तो क्या लिखिएगा, x plus x plus x plus बारह बराबर में एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। तो तीन एक्स प्लस में बारह बराबर में एक सौ अस्सी डिग्री। अब घटाइएगा तो कितना बचेगा, एक्स बराबर ये बारह घटा दीजिएगा तो कितना बचेगा, अड़सठ दो सत्तर एक सौ अड़सठ बचेगा, और तीन एक्स में तीन नीचे आ जाएगा तो काट दीजिए, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अठारह, कितना आया छप्पन, ठीक है। एक्स का वैल्यू कितना आया छप्पन। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो शीर्ष कोण है, शीर्ष कोण बोलते हैं ऊपर वाले कोण को, ये इसको बोलते हैं शीर्ष कोण, और नीचे वाले को आधार कोण। तो शीर्ष कोण कितना है, एक्स प्लस बारह, तो एक्स कितना है आपका छप्पन, तो छप्पन में बारह जोड़िए, कितना आया आंसर, अड़सठ डिग्री, आठ और छः अड़सठ डिग्री, ठीक है, अड़सठ डिग्री ऑप्शन है ये नंबर। तो अब समझ में आया आपको, इतना करने के बाद ऐसे बोल देने से नहीं होता है, ठीक है, इसीलिए तो डिटेल में जाते हैं और थोड़ा धीरे चलते हैं। अगर आपको धीरे लगता होगा तो कमेंट करिएगा, थोड़ा जल्दी बता के ख़त्म करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका कि एक वृत्त में स्थित एक समलंब चतुर्भुज के समांतर भुजाओं की लंबाई का अंतर 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। समलंब चतुर्भुज के क्या है, समांतर भुजाओं के मतलब 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। एक वृत्त में स्थित एक समलंब चतुर्भुज, ठीक है, समलंब चतुर्भुज इसको बोलते हैं ना, जिसका जिस, जिस चतुर्भुज का एक युग्म, जैसे मान लीजिए ये चतुर्भुज है, ठीक है, ये चतुर्भुज है, ठीक है, समलंब चतुर्भुज उसको बोलते हैं जिसका ये चतुर्भुज है, ठीक है, उसका एक युग्म मतलब ये, ये एक युग्म है, ये आ, ये आमने सामने मतलब एक युग्म जो होता है, ठीक है, वैसा चतुर्भुज जिसका एक युग्म समांतर हो, मतलब दोनों चारों नहीं समांतर हो, उसका एक युग्म मतलब एक जोड़ा जो भुजा होता है वो समांतर हो, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि एक वृत्त में, ठीक है, एक वृत्त में स्थित एक समलंब चतुर्भुज के समांतर भुजाओं की लंबाई का अंतर 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, समांतर भुजाओं की लंबाई का अंतर कितना है आपका, 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यदि समांतर भुजाओं को बीच की दूरी 8 सेंटीमीटर है तो इसके असमांतर भुजाओं की लंबाई का अंतर क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान में होना चाहिए कि वृत्त में समलंब चतुर्भुज तभी बनेगा जब चारों भुजाएं क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है। पैरेलल साइड तभी बनेगा जब उसकी चारों भुजाएं, समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज एक वृत्त में तभी संभव है जब उसकी चारों भुजा बराबर हो, ठीक है, ठीक है, तभी संभव होता है, ठीक है। जब मतलब कहने का मतलब उसका जो नन एक पैर, एक पैरेलल, एक साइड, एक युग्म तो पैरेलल होता है, दूसरा साइड आपका पैरेलल नहीं होता है, लेकिन वो भी यहाँ बराबर होना चाहिए, वो भी नॉन पैरेलल साइड भी जो होता है वो जो समांतर नहीं होता है वो भी बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो अब इस केस में क्या हो जाता है, जब सारे भुजाएं सब बराबर होगी तो हम कोई भी भुजा को घटाएंगे तो क्या होगा, जीरो होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, ये नंबर जीरो होगा, ठीक है, तभी संभव है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका कि एक सम एक सम चतुर्भुज की भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है तथा विकर्ण की लंबाई 16 सेंटीमीटर है, तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात करें। एक सम चतुर्भुज, सम चतुर्भुज उसको बोलते हैं जिसकी चारों भुजा बराबर हो, क्या बोलते हैं उसको, जिसकी चारों भुजा बराबर हो, ठीक है, जिसकी चारों भुजा बराबर हो। यहाँ ड्रॉ करते हैं, जगह कम है। जिसकी चारों भुजा बराबर हो उसको बोलते हैं हम सम चतुर्भुज। जैसे ये है, इसकी चारों भुजा क्या है, बराबर है, इसको बोलेंगे समचतुर्भुज। तो बोल रहा है कि भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, क्या भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, तो ये भी 10, ये भी 10, ये भी 10, ये भी 10, ठीक है, 10 सेंटीमीटर है। तो तथा एक विकर्ण की लंबाई 16 सेंटीमीटर है। मान लीजिए विकर्ण क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं तिरछा तिरछी जो होता है, ये 16 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये 16 सेंटीमीटर है। तो अब बोल रहा है तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात करें, तो ये पूछ रहा है आपको ये क्या होगा, इस विकर्ण वाला क्या होगा, ठीक है। अब देखिए अब क्वेश्चन आ गया आपका, ये सोलह सेंटीमीटर है तो ये आठ होगा, ये आठ होगा, ठीक है। और आपको ये पूछ रहा है एक विकर्ण की लंबाई, एक को पता है आपका दस है, एक भुजा आपका आठ है, तो ये ये, ये निकाल दीजिएगा, आपको ये वाला निकाल दीजिएगा इतना, और इसको दो से गुना कर दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए इसको नाम दे देते हैं हम समझने के लिए, यहाँ ए बी सी डी और यहाँ दे देते हैं ओ, ठीक है। तो अब देखिए O B square, O B square बराबर क्या हो जाएगा, ओ बी स्क्वायर बराबर A B square minus O A square, ठीक है, क्योंकि ये जो कोण बनता है ना यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बनता है, यहाँ पे जो विकर्ण कट करता है ये नब्बे डिग्री पे करता है, नब्बे डिग्री का कोण यहाँ बना हुआ है, ठीक है, ये नब्बे डिग्री का। तो सामने की भुजा हो गया क्या आपका कर्ण, और इस पर लंब, और ये आधार, तो आपका ये भी हो गया कर्ण, तो ये भी घटेगा, तो ये भी कितना दिया हुआ है दस, दस का कितना सौ, और ओ ए कितना है, ओ ए, ओ ए आपका आठ, ओ ए तो नहीं, कितना है आठ हो गया आपका, ठीक है। तो जो सोलह है उसका आधा आठ है ना होगा, आठ, तो आठ का स्क्वायर कितना हो गया चौंसठ, तो कितनी हो गया आपका छत्तीस, तो ओ बी कितना हो गया, स्क्वायर करेंगे तो छः, ओ बी आपका कितना आया छः, तो ओ बी छः आ गया, इसको दो से गुना कर दीजिएगा तो आपका बी डी निकल जाएगा, बी डी बराबर दो गुना छः कितना हो जाएगा बारह सेंटीमीटर, ठीक है। आपका आंसर क्या होगा बी नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका कि टेन थीटा बराबर चार बटे तीन है, तो ये इसका कैसे निकालें, ठीक है। तो आप देखिए कुछ नहीं है, आपको कल बताए थे कि टेन बराबर टेन थीटा का बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार यानी परपेंडिकुलर बटे बेस, ये चार बटे तीन है, तो हाइपोटेनस कैसे निकालेंगे, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर का अंडर रूट, मतलब B square plus B square, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर कितना हो गया पच्चीस, अंडर रूट में कितना आ गया पाँच। आपका हाइपोटेनस यानी एच यानी कर्ण निकल गया पाँच। तो सेक थीटा का आपको पता ही है, सेक थीटा क्या होता है, सेक थीटा आपका क्या होता है पाँच बटे तीन होगा, पाँच बटे तीन क्यों होगा, कर्ण बटे आधार, सेक थीटा बराबर कर्ण बटे आधार, ठीक है, तो पाँच बटे तीन। और कोसेक थीटा बराबर साइन का उल्टा होता है, ठीक है, तो कोसेक थीटा बराबर हो जाएगा आपका पाँच बटे चार कर्ण बटे लंब, ठीक है। और इसी तरह फिर फोर is equal to फिर सेक थीटा तो हो जाएगा कितना पाँच बटे तीन, ठीक है। और फिर, फिर है कोसेक थीटा तो फिर क्या हो जाएगा आपका पाँच बटे चार, वही होगा। इसको काटिएगा, गुना भागा करिएगा, एलसीएम लीजिएगा तो आपका आ जाएगा सात बटे पच्चीस, इसको करिएगा, ठीक है, सात बटे पच्चीस, तो आपका आंसर क्या हो गया सात बटे पच्चीस है ऑप्शन ए नंबर, ठीक है, यही इसका है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि आठ साल में एक्स रुपये की राशि तीन, तीन एक्स रुपये में हो जाती है, तो कितने सालों में पाँच एक्स हो जाएगी, साधारण ब्याज दर का उपयोग करें। अगर साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट एस आई का बात करें, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस में कुछ नहीं सोचना है, जो बता रहे हैं वो देखिए। अगर कंपाउंड इंटरेस्ट रहता तब इसको निकालते हैं अच्छे से हम। आठ साल में एक्स रुपया, की राशि तीन एक्स हो जाती है। देखिए एक्स से तीन एक्स होने में कितना समय लिया, एट ईयर, कितना लिया, एट ईयर, ठीक है, आठ साल। तो कितना बढ़ा आठ साल में इस दौरान, दो एक्स, तभी तो तीन एक्स हुआ। वही पूछ रहा है कि पाँच एक्स हो जाएगी, अब क्या होना चाहिए, पाँच एक्स, पाँच एक्स हो जाएगी, ठीक है, तो कितना समय लगेगा वही पूछ रहा है। जब आठ साल में टू एक्स बढ़ा, फिर यहाँ कितना बढ़ रहा है, तीन एक्स से पाँच एक्स यानी दो एक्स, तब आठ साल ही लगेगा, क्योंकि साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज कॉन्स्टेंटली बढ़ता है। अगर दो बढ़ रहा है तो दो ही बढ़ेगा दो साल में, पाँच बढ़ रहा है तो पाँच ही बढ़ेगा। तो फिर आठ साल लिया तो टोटल कितना लिया एक्स से पाँच एक्स होने में, सोलह साल, ठीक है, कितना लिया, सोलह साल। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, पंद्रह का बी नंबर, ठीक है। अगर इसको आप चाहिएगा कि उस फार्मूला से बनाएं तो आप फार्मूला से बना सकते हैं, बेशक दो बार आप फार्मूला लगाइए सिंपल इंटरेस्ट का, एस आई बराबर हम बताए थे, बनाते रह जाइए, पी पी आर टी बटे हंड्रेड, पी है प्रिंसिपल, आर है रेट और टी है टाइम। तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, एक्स रुपया से तीन एक्स रुपया हो जाता है, तो यहाँ सिंपल इंटरेस्ट टू एक्स हो जाएगा। पी मूलधन कितना है, एक्स रुपया दिया था स्टार्टिंग में, तो ये मूलधन हो गया। आर कितना है, आर देखिए आर हमको रेट नहीं पता है। टी कितना समय लेता है, आठ साल, ठीक है। यहाँ भागा दीजिए, यहाँ भागा दीजिएगा आप, यहाँ एक्स है ये, ठीक है, इसको करिएगा तो रेट आपका आ जाएगा पच्चीस परसेंट काट कूट के। अब फिर आपको फार्मूला पर यहाँ बैठाना है, आर आप निकाल लिए यहाँ पच्चीस, तो यहाँ बैठा दीजिएगा पच्चीस। अब और उसको आपको टाइम पूछ रहा है तो यहाँ टाइम रहने दीजिएगा। अब पी आपको पता है एक्स ही है, और इधर इधर आपको कितना बढ़ गया, इधर इधर आपका कितना सिंपल इंटरेस्ट बढ़ गया, पाँच एक्स हो जाता है ना, तो यहाँ चार एक्स लीजिएगा आप, अब बटे सौ, इसको काट दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। कितना आएगा आपका आंसर, वही आएगा अभी जो सोलह साल निकल जाएगा। अभी जो मेथड बताया आप शॉर्टकट वो वाला यूज करिए, बहुत आसान होगा, सब क्वेश्चंस बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका कि एक वर्ग जिसका विकर्ण सोलह रूट टू सेंटीमीटर है के बीच में एक विषम कोण समचतुर्भुज काटकर निकाल लिया गया, निकाल लिया जाता है, जिसके विकर्ण क्रमशः, देखिए किसका विकर्ण दिया हुआ है आपका, समचतुर्भुज का विकर्ण दे दिया गया है, किसका, समचतुर्भुज का विकर्ण आपको दे दिया गया है, ठीक है। तो वही पूछ रहा है आपसे कि क्या होगा इस केस में जब काट के निकाल दो, शेष भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए कि वर्ग का क्षेत्रफल निकालिए, क्योंकि यहाँ दिया हुआ है वर्ग जिसका विकर्ण इतना है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, फार्मूला वर्ग का क्षेत्रफल, थोड़ा लिखते जाइएगा, इसको रफ करेंगे, ए स्क्वायर और का क्षेत्रफल ए स्क्वायर यानी भुजा स्क्वायर, ठीक है। और वर्ग में विकर्ण का फार्मूला होता है, ये लिख लीजिएगा जल्दी जल्दी में, बहुत जल्दी यूज होगा। वर्ग में विकर्ण का फार्मूला होता है रूट टू ए, क्या होता है, रूट टू ए। तो देखिए विकर्ण कितना दिया हुआ है वर्ग, वर्ग का जिसका विकर्ण कितना है सोलह रूट टू बराबर रूट टू ए, तो रूट टू से रूट टू कट गया, तो ये बराबर आ गया हमारा सोलह, ठीक है। तो क्षेत्रफल कितना आ गया वर्ग का, वर्ग का क्षेत्रफल आ गया सोलह गुने सोलह, क्योंकि जब भुजा निकाल लिए तो क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो ये कितना होता है दो सौ छप्पन, सोलह गुने सोलह दो सौ छप्पन। अब सम चतुर्भुज का निकालेंगे क्षेत्रफल, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल, इसको भी लिख लीजिएगा फॉर्मूला आप, ठीक है। सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल ये लिख रहे हैं हम, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण, डी वन डी टू लिखे हैं, गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण एक बटे दो, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ एक बटे दो आपको पहला विकर्ण दिया है पाँच रूट टू, दूसरा विकर्ण दिया है छः रूट टू, ठीक है। इसको गुना भागा करिएगा आप, आपका आंसर ये को आएगा तीस, तीस सेंटीमीटर आएगा काट के। अब शेष क्षेत्रफल पूछा है तो तीस काट लिया है और दो सौ छप्पन वर्ग का है और तीस काट के निकाला है तो कितना बचा दो सौ छब्बीस। आपका आंसर क्या होगा दो सौ छब्बीस, ठीक है, दो सौ छब्बीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये है वर्ग सेंटीमीटर, तो ये ए नंबर होगा आंसर, ठीक है। पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकाले, वर्ग का क्षेत्रफल निकालने के लिए भुजा चाहिए, विकर्ण दिया है, विकर्ण दिया है तो वहाँ से भुजा निकाल लिए। विकर्ण का फॉर्मूला होता है रूट टू ए, रूट टू ए से रूट टू से रूट टू कट गया, ये आ गया सोलह। क्षेत्रफल निकाल लिए सोलह गुना सोलह दो सौ छप्पन। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो और विकर्ण वन गुना विकर्ण दो, तो हम इसको लिखे हैं D one into D two, जब दे दिया है उसको बैठा दिए, तीस आया, दो सौ छप्पन में तीस घटा दिए क्योंकि समचतुर्भुज काट के निकाला है, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया दो सौ छब्बीस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है पैंतीस सेंटीमीटर त्रिज्या के गाड़ी का पहिया सेकंड में दो चक्कर लगाकर, देखिए यहाँ क्वेश्चन पकड़िए आप, फिर कहिएगा कि सर आंसर पूरा दिए, ठीक है। पैंतीस सेंटीमीटर की त्रिज्या के गाड़ी का पहिया, पहिया का बात कर रहा है यानी चक्कर गोल होगा, ठीक है। एक सेकंड में दो चक्कर, यहाँ सेकंड टाइम दिया, एक सेकंड में दो चक्कर लगा रहा है, तो गाड़ी की गति किलोमीटर प्रति घंटा में क्या है। अब देखिए यहाँ सेंटीमीटर में आपको त्रिज्या दिया है, सेकंड में आपको दिया है चक्कर लगा रहा है, आंसर पूछा है आपको किलोमीटर प्रति घंटा में, सेंटीमीटर को आप किलोमीटर में बदलिएगा, सेकंड को आप घंटा में बदलिएगा, तो क्वेश्चन यही में कटी लंबा बनेगा, जिसका कैलकुलेशन है मन में करिए और भाग जाइए बना के, ठीक है। आप कहिएगा क्या कर रहे हैं सर, इतना काट रहे हैं, काटना पड़ेगा, नहीं काटिएगा तो कैसे कन्वर्ट होगा, ठीक है। अब देखिए इस केस में आपको बताए थे कि पहिया का केस आ जाए, चक्कर का केस आ जाए, कितना चक्कर लगा रहा है, तो उसका परिधि निकालिएगा आप। तो पहिया का परिधि क्या होता है, पहिया का परिधि टू पाई आर, पहिया का परिधि टू पाई आर, तो यहाँ बैठाइएगा टू गुना बाईस बटे सात, आर होता है आपका पैंतीस, ठीक है, पैंतीस होता है, तो इसको करिएगा तो क्या होगा दो सौ बीस सेंटीमीटर काट कूट के, ठीक है। थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा हमको, आप काट लीजिएगा तभी संभव है, वरना बड़ी लंबा वीडियो बन जा रहा है, ठीक है, क्योंकि पहला क्वेश्चन डिस्कस किए थे। तो दो सौ बीस सेंटीमीटर होगा। अब दो चक्कर, दो चक्कर लगा रहा है ना, दो चक्कर, तो दो चक्कर में दो सौ बीस गुना दो, दो सौ चालीस, दो सौ बीस गुना दो, ठीक है। तो दो सौ बीस गुना दो क्यों किए, क्योंकि एक सेकंड में दो चक्कर लगा रहा है, ठीक है, एक सेकंड में दो चक्कर, तो हमारा एक सेकंड में कितना चक्कर लगेगा टोटल दो सौ चालीस, दो सौ मतलब कितना कवर होगा एरिया, मतलब डिस्टेंस दो सौ चालीस मीटर, दूरी कितना कवर होगा, एक सेकंड में दो चक्कर लगाता है। मान लीजिए यहाँ ये कोई चक्कर लगा रहा है, इसे घूम रहा है, ठीक है, तो एक सेकंड में ये दो बार घूमता है, कितना बार एक सेकंड में कितना घूमता है, दो बार। और यहाँ से यहाँ जो घूमता है, यहाँ से यहाँ का जो परिधि है, जो लेंथ है, वो 220 सेंटीमीटर है। कितना है, 220 सेंटीमीटर। और ये ऐसे कितने बार घूम रहा है, दो बार, और एक सेकंड में तो 240 होगा ना, ये एक 220 है, ठीक है, और ये दो बार घूम रहा है तो 240 हो गया सेंटीमीटर, ठीक है। तब इसको मिटाएंगे, ठीक है ना, 240 सेंटीमीटर हो गया। इसीलिए अब बताइए ये दूरी कितना कवर किया, 240 सेंटीमीटर। तो ये वो फार्मूला बताए थे, distance is equal to speed into time, दूरी बराबर चाल गुने समय, ठीक है। तो एस बराबर क्या होता है, डी बटे टी, यहाँ से निकाल लिए। अब देखिए 240 सेंटीमीटर वो किया है, ठीक है, एक सेकंड में, एक सेकंड में 240 सेंटीमीटर किया है, ठीक है। तो समय कितना है, एक सेकंड है ना, समय कितना है, एक सेकंड, टाइम आपको एक ही सेकंड ने दिया है और 240 सेंटीमीटर वो कवर किया। अब देखिए ये आंसर आ गया, अगर आपको सेंटीमीटर सेकंड में पूछता तो आंसर आ गया, लेकिन आपको पूछा है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो यही 240 सेंटीमीटर एक प्रति सेकंड को हम कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, तभी एक लंबा बनेगा, वरना ये आंसर बन गया था। अब देखिए कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्या था मेरे पास, 240 सेंटीमीटर प्रति सेकंड। पहले सेंटीमीटर को आप मीटर में जाइएगा, फिर मीटर को किलोमीटर में जाइएगा, ठीक है। अच्छा हाँ, दो चक्कर लगाता है, 220, 220 गुना दो, दो सौ, चार सौ चालीस होगा ना, 220 तो निकाले थे पहिया का परिधि, और दो चक्कर लगाता है तो 200 गुना करेंगे तो 440 होगा, ठीक है। क्या होगा, 440, 220 गुना दो। तो अब देखिए 440 सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, 100 से करेंगे भागा, तो ये हो जाएगा मीटर में कन्वर्ट, सेंटीमीटर से मीटर में। अब 1000 से फिर भागा देंगे तो ये कन्वर्ट होगा किलोमीटर में, अब ये कन्वर्ट हुआ किलोमीटर में, ठीक है। अब देखिए नीचे एक सेकेंड है, इसको 60 से करेंगे तो ये कन्वर्ट होगा मिनट में, फिर इसको 60 से करेंगे तो ये कन्वर्ट होगा आपका सेक-, इसमें क्या, ये कन्वर्ट होगा आपका घंटा में, क्योंकि एक सेकंड में कितना, कितना मतलब 3600 सेकंड होता है ना एक घंटा में, तो 3600 सेकंड से भाग दे दिए 60 गुना 60, तो आपका किस में कन्वर्ट हो गया, एक, एक आवर में कन्वर्ट हो गया। तो आपका आंसर क्या आएगा, किलोमीटर प्रति घंटा में आएगा, पर आवर में आएगा। अब इसको काटिए, अब इसको कैसे काटिएगा, इसी में तो बड़ा हो जाता है क्वेश्चन, ठीक है। गुना 100 गुना 1000 गुना, झारखण्ड का यही क्वेश्चन का कमाल है, कन्वर्ट करते रहिए, ऊपर जाएगा साठ बटे साठ, ठीक है। तो इसको काटिएगा आप, एक जीरो से एक जीरो, यहाँ दो जीरो, ये जीरो से एक जीरो, ये कट गया, ठीक है। नीचे बच गया 100, ऊपर 36 और 44, इसको करिएगा तो 1584 आएगा गुना होके, और नीचे आ जाएगा 100, दशमलव दीजिएगा तो 15.84, आपका आंसर आ जाएगा ये नंबर, ठीक है। खाली कन्वर्जन था, इसमें कुछ नहीं था, ठीक है। पर परिधि निकालें आप, परिधि का फार्मूला टू पाई आर होता है, और आप जितना सेकंड में जितना चक्कर लगा रहा है, दो चक्कर लगा रहा है, तो जो परिधि आया उसको दो से गुना कर देंगे, 440 आया। एक सेकंड का टाइम ले रहा है तो एक सेकंड से भाग देंगे, क्योंकि टाइम यही दिया है, क्योंकि डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम, और टाइम बराबर डिस्टेंस बटे, और हमको निकालना क्या, स्पीड बराबर टाइम डिस्टेंस बटे टाइम, तो टाइम से हम भागा दे दिए और इसको कन्वर्ट कर दिए, ठीक है। इसको कन्वर्जन करिए, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि तरन ताल जिसकी चौड़ाई 8 मीटर, लंबाई 14 मीटर, गहराई 1 मीटर और प-, गहराई 1 मीटर से 5 मीटर तक बढ़ रही है, तो उसका आयतन क्या होगा, घन घन मीटर में क्या होगा, ठीक है। तो आप देखिए सब, सब तो ठीक दिया है, लंबाई जिसकी लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है पहले ना, जिसको देखिए तो लंबाई लिख लेते हैं, लंबाई 14 मीटर, चौड़ाई आपका दिया हुआ है, इसको बी लिखते हैं, इसको 8 मीटर, लेकिन एच जो आपको ऊंचाई जो दिया हुआ है, गहराई गहराई जो दिया हुआ है आपका, वो एक मीटर से पाँच मीटर है। इस केस में क्या करेंगे हम, एच में यहाँ लेंगे एवरेज लेंगे, एक प्लस पाँच बटे दो, एवरेज ऐसे ही निकालते हैं, छः आया तो तीन मीटर लेंगे, ठीक है। अब इसी को गुना कर देना है आपको, तो वॉल्यूम बराबर क्या होता है, लंबाई गुने लंबाई, एक मिनट, हाँ लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई या गहराई, कुछ भी बोल लीजिए। एल दिया हुआ आपका चौदह गुने आठ और ये तीन, एक और पाँच जोड़ के जो एवरेज निकाले थे, इसको फार्मूला करिए, कितना आ जाएगा आपका तीन सौ छत्तीस मीटर क्यूब, ठीक है। आपका आंसर जाएगा डी नंबर, ठीक है। तो यही इसमें था, खाली जो एक से पाँच मीटर है ना, इसको एवरेज में ऊंचाई निकालना, एक प्लस पाँच बटे दो, और कुछ नहीं था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब क्वेश्चन है कि चौवन सेंटीमीटर का एक तार को मोड़कर एक समबाहु त्रिभुज बनाया जाता है। आपको बताए थे समबाहु त्रिभुज वो त्रिभुज होता है जिसकी तीनों भुजा बराबर होती है, ये तीनों, ठीक है, बनाया जाता है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? तो समबाहु त्रिभुज का आपको पता होना चाहिए कि आप एच क्या होता है फार्मूला, आपको पता है समबाहु त्रिभुज का फार्मूला क्या होता है? नहीं पता तो आप लिख लीजिए, आपको बता रहे हैं। सबसे पहले क्या होगा आपको कि चौबीस चौवन सेंटीमीटर का एक तार को मोड़कर, मान लीजिए ये तार है, ठीक है, ये तार है, समझिए, इसको मोड़कर ऐसे बनाया गया है कि ये त्रिभुज बन गया, ऐसे मोड़ दिए ये त्रिभुज बन गया। कैसा त्रिभुज बना? समबाहु त्रिभुज बना, ठीक है, जिसकी तीनों भुजा बराबर है। तो इसका परिमाप क्या होता है? समबाहु त्रिभुज का परिमाप थ्री है। परिमाप इसको बोलते हैं, तीनों भुजा को जोड़ देते हैं उसको परिमाप बोलते हैं। पूरा इसका जो लेंथ है ना, इसको परिमाप बोलते हैं। तो यही तो इसमें कन्वर्ट हुआ है ना, तो इसका परिमाप क्या होगा समबाहु त्रिभुज का? तीन ए। तो तीन ए बराबर कितना दिया हुआ है? चौवन। तो ये बराबर कितना आ गया? अठारह। तो समबाहु त्रिभुज का भुजा निकाल लिया अठारह अठारह अठारह, ये आ गया अठारह। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? अब समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका होता है, लिख लीजिएगा रूट थ्री, थोड़ा सा इसको मिटा रहे हैं। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आपका, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है root three by four A square. क्या होता है? Root three by four A square. तो root three by four A square, आप भुजा कितना निकाले थे? अठारह निकाले थे, अठारह गुने अठारह काट दीजिए, दो दूना के दो, दो दूना का चार और दो नवा अठारह, फिर दो से दो नवा अठारह, कितना या नौ नवा इक्यासी रूट तीन, ठीक है, आ गया आंसर। ये नंबर देखिए, क्वेश्चंस भले बेशक इजी हो, लेकिन आपको फार्मूला पुटिंग क्वेश्चंस नहीं दिया है, आपको एक चीज़ निकाल कर दूसरा में बैठाना है तभी निकलेगा। जैसे यहाँ आपको चौबीस चौवन सेंटीमीटर तार मोड़कर एक समबाहु त्रिभुज बनाया गया। अब जो लड़का नहीं समझेगा कि तार मोड़ कर बनाया गया है तो यहाँ परिमाप का बात कर रहा है, जो कि समबाहु त्रिभुज का परिमाप तीन ये होता है, थ्री ए, तो वहाँ से भुजा निकालेगा, फिर क्षेत्रफल root three by four square में बैठाएगा। तो आप कैसे बोलते हैं कि सब क्वेश्चन आसान है? अब दो तीन क्वेश्चन दस अब बीस क्वेश्चन में पाँच सात क्वेश्चन आसान नहीं देगा तो आप कैसे बनाइएगा, सब बताइए। आप कोई भी एग्जाम देने जाइए ना धरती पर का, आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चंस इजी मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए लास्ट लास्ट क्वेश्चन है आज का।
ये क्वेश्चन है आपका आज का कि एक त्रिकोण के तीन कोनों में से एक कोण सबसे छोटे कोण से दो गुना है। तो मान लीजिए कि सबसे छोटा कोण x है, ठीक है, तो एक कोण इस कोण सबसे छोटे कोण से दो गुना है यानी दो एक्स है, ठीक है, और दूसरा सबसे छोटा कोण से इस तीन गुना है, और जो दूसरा कोण है वो इस को सबसे छोटे कोण x से तीन गुना है, तो कितना हो गया तीन एक्स। एक कोण इसका छोटे कोण का दो गुना है और एक कोण इस छोटे कोण का तीन गुना है, तो तीन एक्स हो गया, ठीक है। तो सबसे छोटे कोण का माप क्या होगा, तो आपको एक्स पूछ रहा है, तो त्रिकोण में तीनों कोणों का योग यानी त्रिभुज का बात कर रहा है, तो क्या होगा एक सौ अस्सी डिग्री, तो क्या हो जाएगा तीन दो पाँच और एक छः एक्स, एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक्स बराबर क्या आएगा तीस डिग्री, तो तीस एक्स, यही तो पूछा है, सबसे छोटा कोण हम क्या माने हैं एक्स, तो एक्स बराबर तीस डिग्री, ये नंबर हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए, आप कोई भी क्वेश्चंस में दिक्कत होगा तो प्लीज़ आप लोग हमें बताइएगा। और हाँ, अगर जैसे आवाज़ में तो अभी माइक आने वाला है, अगर दिक्कत हो आप तो प्लीज़ हेडफोन यूज़ करके, ईयरफोन यूज़ करके आप पढ़िए। हम जल्द से जल्द आपका बहुत जल्द ये आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। और कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। बाय।